Hello everyone and welcome to my channel. और अपने आज की वीडियो में भी हम बात करेंगे ANATOMY PHYSIOLOGY की, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन हेल्थ एजुकेशन और ANATOMY PHYSIOLOGY के मिल जाएंगे इससे, जो कि हम डिस्कस कर रहे हैं। अपने पिछले वीडियो में भी हमने अराउंड 100 क्वेश्चन डिस्कस किए थे और आज भी हम करीबन 100 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कि उसके बाद भी और भी चीजें हम इस तरह से कर पाए। Marathon is not possible, but कुछ कुछ सेक्शंस में हम कोशिश करेंगे कि 5 से 600 क्वेश्चन ANATOMY PHYSIOLOGY के कवर करें। वीडियो शुरू करने से पहले भाई, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि मोस्टली लोग जो है वो बिना सब्सक्राइब किए वीडियो देखते हैं, तो भाई सब्सक्राइब तो कर लिया करो, इसमें भी मेहनत लगती है क्या। और कुछ चीजें और भी बता दें जो आपके कमेंट से हैं वहां से। पहली बात कि जिन लोगों का ये सवाल है कि आप कौन सा बैच चलाते हो या फिर यूजीसी नेट का बैच चलता है, रिप्लाई कर दो, तो भाई कोई भी बैच नहीं चलता है, जो है वो यूट्यूब पे है, जब टाइम मिलता है तो यहीं पर होता है। अगर बैच चलाएंगे तो आपको पक्का से इन्फॉर्म कर देंगे। दूसरी बात ये, यहाँ पर कल एक क्वेश्चन में गलती हो गई थी जो मैंने बोला था कि टिश्यू की स्टडी को हम साइटोलॉजी कहते हैं, बट वो हिस्टोलॉजी कहते हैं। सो सॉरी फॉर दैट। एक और है पुराना क्वेश्चन जिसमें मैंने टेक ऑफ बोर्ड को, मैंने जो है स्टॉपिंग बोर्ड को टेक ऑफ बोर्ड बोल दिया था, स्टॉपिंग जो कि आपके शॉर्टपट में यूज होता है। सो, इस तरह की कुछ कुछ गलतियां जो है ना, कई बार जब आप बहुत सारी चीजें कर रहे होते हो तो हो जाती हैं। एंड बीइंग अ टीचर आपसे ये गलतियां नहीं होनी चाहिए, but nobody is perfect, we are also trying, आप भी कोशिश कर रहे हो। तो अगर इस तरह की गलतियां हैं तो उनको पिन कर दिया जाता है कमेंट में, आप एक बार वहां पर देख लिया करिए अगर आपको इस तरह से कोई चीज मिलती है। फिर भी अगर आपको कोई चीज मिल रही है आप बताइए। अगर आपने कोई भी कमेंट में चीज बोली है कि तो उसको वापस से चेक किया जाता है और कोशिश की जाती है कि कोई भी गलत कंटेंट आप तक ना पहुंचे। खैर बात करते हैं हमारे सबसे पहले क्वेश्चन की, वो है contraction of muscle is measured through. हमने कल बात की थी स्केलेटन सिस्टम की, सेल की, और आज हम बात करेंगे आपके मस्कुलर सिस्टम की, स्केलेटल सिस्टम की, और भी कुछ चीजें जो है ANATOMY PHYSIOLOGY की आती रहेंगी आगे भी, और इस तरह से चीजें होती रहेंगी। सो, सो जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है contraction of muscle is measured through. तो मसल का जो कॉन्ट्रैक्शन है वो किसके द्वारा मेजर किया जाता है? स्टडी ऑफ मसल को हम मायोलॉजी कहते हैं, कल हमने ये चीज पढ़ी थी। इसके जो कॉन्ट्रैक्शन है वो मेजर किए जाते हैं इलेक्ट्रोमायोग्राफी से। ये इलेक्ट्रोमायोग्राफी है जो कि मसल कॉन्ट्रैक्शन को मेजर करता है। तो यहाँ जो आपका आंसर है वो मायोग्राफ हो जाएगा, क्योंकि इसको भी हम कंसीडर कर सकते हैं, वही चीज लिखी है। अब जब भी आप इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, ये हमेशा कहते हैं, जब भी मुझसे कोई पूछता है कि भाई कोई बुक सजेस्ट कर दो, तो कोई भी आप बुक पढ़ोगे आपको गलतियां मिलनी ही मिलनी है। अब इसलिए कि आप गलतियां मिल रही हैं बुक पढ़ना बंद नहीं कर सकते, तो कुछ चीजें ऊपर नीचे होती हैं, लेकिन जब आप एग्जाम देने जाएंगे और वहां भी कई बार ऊपर नीचे होता है, स्टिल आपको आंसर लगाना है और इन सारी चीजों को थोड़ा सा इग्नोर करके जो आप नॉलेज ले सकते हैं ना उस पर फोकस करिए।
अगला क्वेश्चन है, the study of working capacity of muscle is related to, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा एंगोग्राफ। बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन करेंगे तो टाइम बहुत ज्यादा वेस्ट हो जाएगा, फिर भी कोशिश करेंगे कि हम एक्सप्लेनेशन थोड़ा-थोड़ा देते जाएं। प्रॉपर्टीज ऑफ मसल्स आर वो हो जाएंगे कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन, ये मसल की होती हैं प्रॉपर्टीज। अगर आप मसल के बारे में पढ़ेंगे तो एक्साइटेबिलिटी, कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, ये सब जो है मसल के प्रॉपर्टीज होती है, स्केलेटल मसल की बात हो रही है ये। उसके बाद क्वेश्चन है in fatigue tired condition which type of acids are deposited in muscle. ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया, अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है कि ऑनसेट ऑफ फटीग इस तरह से भी वर्ड लिखा रहता है। तो थकान के लिए कौन सा एसिड जो रिस्पॉन्सिबल होता है, लैक्टिक एसिड होता है। लैक्टिक एसिड के ही मसल में डिपोजिशन से आपको जो थकान है उसकी फीलिंग होती है। फिर क्वेश्चन है protein which occur in muscle are, तो जो एक्चुअल स्पेलिंग है ना उसकी वो है मायोसिन, बट यहाँ तो आपको ऐसे कोई स्पेलिंग मिल नहीं रही है, तो जो से ज़्यादा क्लोज है, मतलब ये है, हम इसे टिक लगा देते हैं क्योंकि इस बुक वालों ने भी इन्हें लगाया हुआ है, बट एक्चुअल की स्पेलिंग जो है वो मायोसिन है। In a healthy person number of breath taken in 1 minute, ये भी काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि भाई एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं। एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग इट इज 12 टू 16, और इसके क्लोज जो हमें आंसर मिल रहा है वो ये, तो हम इसी को टिक कर देंगे। तो इस तरह से जो चीजें हैं, कंफ्यूजन होगा, आप बोलोगे अरे ये तो यहाँ पे ये लिखा है, यहाँ पर ये लिखा है, बट कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका एक एवरेज है और वो एवरेज किसी भी ट्रस्टेड सोर्स से, सोर्स जो है वो ट्रस्टेड होना चाहिए। एनसीईआरटी को हम ट्रस्टेड सोर्स मानते हैं और वहाँ जो चीजें लिखी हैं, जो भी वर्ड्स लिखे हैं, जो भी स्पेलिंग लिखी हैं, उनको हम यूज कर सकते हैं हमेशा एज अ सोर्स, और वो हमेशा हमारे लिए ट्रस्टेड सोर्स रहेंगे। फिर है number of bones on our face. अब बोन्स तो 206 हैं, ऐसे बात करते हैं कि आपके क्रेनियम में कितनी बोन्स होती हैं, तो आपके स्कल में आता है क्रेनियम और फेस दोनों आता है। स्कल में हो जाती है आपकी, सॉरी यहाँ क्रेनियम लिखेंगे, क्रेनियम में होती है आपकी 8 हड्डियां कल हमने पढ़ी थी, और फेस में होती है 14, तो जो आंसर है वो हो जाएगा 14। फिर लिखा है कि पहला दांत, the first tooth comes out at the age of, पहला दांत किस उम्र में आता है, उसका आंसर जो है वो होगा 5 टू 7 मंथ। तो 5 से 7 महीने की जो एज है उस दौरान पहला दांत बच्चे का निकलता है। तो अगर आप यहाँ भी देखेंगे तो यहाँ जो टिक हुआ है और जो एक्चुअल में आपने जो चीज पढ़ी है उसमें डिफरेंस हो सकता है और होगा ही होगा, बट इस चीज को दिमाग में रखिए कि आपने जो चीज पढ़ी है और यहाँ जो ऑप्शन है उससे सबसे ज्यादा मेल कौन सी चीज खाती है और उसको ही टिक लगा कर आइए। ये सबके साथ होता है कि पहली बार जो दिमाग में आया अगर उसको टिक नहीं करते हैं और कुछ और सोचते हैं तो गलत हो जाता है। तो कई बार सही भी हो जाता है, कई बार गलत भी हो जाता है, फिर भी कोशिश कीजिए कि जो चीज़ आपने पढ़ी है आप उस पर भरोसा रखें, किसी और की बताई हुई चीज़ पे बहुत ज़्यादा बिलीव ना करें जब तक आपको उसका प्रॉपर रीजन या प्रॉपर उसके पीछे के फैक्ट्स ना पता हो। फिर है number of bones occur in upper trunk. अब यहाँ पे बात कर रहा है अपर ट्रंक की, अपर ट्रंक में आप किसे मेंशन करेंगे, तो एक काफी कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है। जैसे आप मसल पढ़ते हैं फिर स्केलेटल सिस्टम की जो बोन्स हैं 206 हड्डियों को कैसे क्लासीफाई किया गया है, दो तरह से क्लासीफाई किया गया है, एक होता है आपका एक्सियल और एक होता है अपेंडिकुलर।
एक्सियल में होती हैं आपकी 80 हड्डियां और अपेंडिकुलर में होती हैं 126 हड्डियां। और 126 में अगर हम देखें तो अपर एक्सट्रीमिटीज में होती हैं आपकी 64 और लोअर में होती है 62। इस तरह से हम क्लासीफाई करते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन पूछा है number of bones occur in upper trunk, तो इस सवाल का ही क्या मतलब है? और इस तरह से अगर एकाएक आपके पास सवाल आ गया तो आप उसका क्या जवाब लगाएंगे? आपके पास अगर इसका कोई एक्सप्लेनेशन हो तो देना, बट मेरे हिसाब से क्वेश्चन बहुत ज्यादा सही नहीं है। फिर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है number of bones in lower extremity, तो उसका आंसर जो है वो 62 है, लेकिन यहाँ पे कहीं 62 नहीं लिखा है। फिर इसके बाद है number of persistent muscles. Persistent muscles होती क्या है, मुझे कहीं नहीं मिला, अगर आपको मिला हो तो बता देना। इसलिए मैं तीनों क्वेश्चन के कोई भी आंसर नहीं बता रहे। और आपको ऐसे कंफ्यूजिंग चीजें अगर बुक में मिले, सो आई सजेस्ट यू कि अगर आपने गूगल किया, सब कुछ मिला, कहीं नहीं कुछ मिल रहा है, लीव दैट। अब कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, कोई नई चीज पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। फिर है quantities of water in bones. तो बोन्स में इस तरह से है कि मसल में कितना पाया जाता है, कल हमने पढ़ा था, स्किन में कितना पाया जाता है, बोन्स में। तो बोन्स में जो है आपका 30 से 40% आपका सही आंसर होगा, करीबन 45% या फिर 41% इस तरह से आंसर आपको मिल जाते हैं। Longest bone of the body तो फीमर होगी, सबको बहुत अच्छे से पता है। फिर है bones are tied with each other through the substance. अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि जो बोन्स है वो एक दूसरे से किस सब्सटेंस से टाइड होती हैं। छोड़ देते हैं इस क्वेश्चन को। फिर ये पेटियल, अब इस तरह की तो कोई बोन नहीं होती है, इसका नाम होना चाहिए पराइटल बोन, और ये होती है आपके स्कल में, तो इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। नंबर ऑफ परमानेंट रिब्स, तो भाई परमानेंट रिब्स जो हैं, आपने रिब्स आपकी 12 रिब्स होती हैं, 24 रिब्स होती हैं, पेयर की बात करेंगे तो 12। अगर ये नंबर ऑफ परमानेंट रिब्स पूछ रहा है और पेयर नहीं लिखा है तो इस हिसाब से आपका सही आंसर क्या होना चाहिए? जो भी आपको लगता है आप कमेंट सेक्शन में डाल दो, बट मैं इसलिए नहीं बता रही क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि ये क्वेश्चन एक सही क्वेश्चन है और इसके पीछे हर किसी का अलग-अलग तर्क हो सकता है। फिर है ilium is a part of, तो इलियम जो है वो आपके पेल्विक गर्डल का पार्ट होता है, और पेल्विक गर्डल जो है इसका मतलब होता है आपके हिप का जो पोर्शन है उसको पेल्विक गर्डल कहते हैं। और यहाँ लिखा है पेक्टोरल और शोल्डर, पेक्टोरल गर्डल और शोल्डर गर्डल दोनों सेम चीज है, तो यहाँ पर आपने क्या आंसर लगाना है? तो इस तरह से क्वेश्चन है। और कई लोगों ने बोला इसका पीडीएफ भेजने के लिए, उसका पीडीएफ इस किताब का मैंने इसलिए नहीं भेजा क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि मैं नहीं चाहती कि आप कंफ्यूज हो उसको पढ़ के। स्टिल अगर आपको चाहिए मैं भेज दूंगी वो बुक, ऐसा कुछ नहीं है। आप telegram channel पर जाइए और आपके जो सवाल है उनके जवाब भी वहां पे मिल जाएंगे। उस ग्रुप को ज्वाइन करिए, उस ग्रुप में अगर आप कुछ चीजें डालते हैं तो उसका कमेंट मैं कर भी देती हूँ, वहाँ रिप्लाई भी कर देती हूँ। तो अगर आपको वहाँ पे कोई भी क्वेरी है, कुछ पूछना है, कोई क्वेश्चंस डालने हैं, या फिर आप बहुत सारे भी लोग हैं आपस में कुछ चीजें डिस्कशन करते रहते हैं, सो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, आपको हेल्प करेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है salivary gland with secrete saliva is a part of. तो सेलिवरी ग्लैंड कहाँ पर होता है सभी को पता है, माउथ में होता है, और तो बाकी ऑप्शंस हो नहीं सकते। Calcium phosphate is present in, calcium phosphate nails, gums, muscles, तो सबसे सही आंसर होगा इसका टीथ। टीथ में कैल्शियम फॉस्फेट होता है।
फिर एक क्वेश्चन है, health is a state not only free from weakness and disease but it is a condition in which a person is physically, mentally and socially happy. This statement is given by. तो भाई ये जो स्टेटमेंट है किसने दिया है सबको पता है, आंसर आप लगा लो, छोड़ देते हैं इसको। 127 क्वेश्चन है, which type of a process metabolism is. तो मेटाबॉलिज्म जो है वो किस तरह का प्रोसेस है, वो एक तरह का केमिकल प्रोसेस है। हमारी बॉडी में बहुत सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आया into how many parts is a human body divided. अब किस बेसिस पे डिवाइड करना है, डिवाइडेड की स्पेलिंग भी गलत लिखी है, तो इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सिर्फ उतना पढ़ेंगे जितना हमारे लिए काम में आने वाला है और जितने हम पढ़ के एग्जाम में हमें क्वेश्चंस भी रेलिवेंट मिले। सेल वाज डिस्कवर्ड बाय, तो वही इसका तो ठीक है, ढंग का क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्राउन है। In which of the following does chemical reaction takes place. तो केमिकल रिएक्शन किसमें होता है, इसका आंसर तो उन्होंने लीवर लगा रखा था, हम लीवर लगा देते हैं। फिर which of the following is studied under the branch of cytology. भाई इस क्वेश्चन का कल कंफ्यूजन हुआ था। साइटोलॉजी की जो है वो सेल के बारे में ही पढ़ते हैं एंड हिस्टोलॉजी जो है वो टिश्यू के लिए है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। आ, फिर क्वेश्चन है suicidal space is also known as lysosome को सुसाइडल बैग के नाम से जाना जाता है। Which of the following is known as secretory organs. तो भाई ये होते हैं आपकी गोल्जी बॉडीज। गोल्जी बॉडीज का फंक्शन ये होता है कि जो भी प्रोडक्ट होता है वो उसका मॉडिफिकेशन करते हैं, पैकेजिंग करते हैं और उसको ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो ये गोल्जी बॉडीज आपकी सेल ऑर्गेनेलीज में आती हैं। और ये बात मैं बात ये बात मैं बार बार बोल रही हूँ कि आपने जितनी भी सेल ऑर्गेनेलीज हैं उनके फंक्शन एक लाइन में, वो तो पढ़ने ही, उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, वो क्वेश्चन आपको मिलना ही मिलना है। फिर है, अब ऐसा नहीं है मैंने पेपर नहीं बनाया, मिलना ही मिलना है मतलब चांसेस ज्यादा है। Which of the following is involved in formation of poles at the time of cell division. तो सेल डिवीजन के दौरान कौन सी जो चीज है वो पोल्स में इन्वॉल्व होती है जिसमें सेल डिवीजन जिसकी वजह से हो पाता है, तो उसका आंसर है सेंट्रोसोम। और सेंट्रोसोम जो है वो एक तरह का सेल ऑर्गेनेली ही है, तो इसलिए आपको सेल ऑर्गेनेली पढ़ना है। फिर अगला क्वेश्चन है number of genes in a chromosome, जिसका आंसर 20 टू 25 के होता है। के यहाँ 20 टू 25 के होता है, सब्सक्राइबर तो आज तक 20 के भी नहीं हुए, खैर दैट्स नॉट अ थिंग, अगर देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना। 135 जो क्वेश्चन है उसका है कि कितने क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, उसका जो करीबन आंसर है वो 30,000 हो जाएगा। 46 chromosomes are present in a human being, therefore number of sex chromosomes will occur. तो कल भी हमने पढ़ा था कि जो क्रोमोसोम्स है वो 44 होते हैं, मेल में जो है वो एक्स और वाई होंगे, फीमेल में एक्स और एक्स होंगे। तो ये दो जो हैं ये हमारे सेक्स हार्मोन्स कहे जाते हैं, सेक्स क्रोमोसोम्स कहे जाते हैं, sorry. Enzyme formation takes place in, तो एंजाइम का जो फॉर्मेशन है वो होता है प्रोटीन अमीनो एसिड्स द्वारा होता है, इसलिए उसका आंसर प्रोटीन हो जाएगा। शायद स्पीड फास्ट है लेकिन अभी बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं तो थोड़ा ध्यान से सुनना, कंसंट्रेशन से सुनोगे तो चीजें समझ में आ जाएंगी शायद, कोशिश तो यही है। एंड बहुत सारे लोग का बोलना है हिंदी में, तो भाई मेरे पास यही है और हिंदी में मेरा थोड़ा सा कमांड भी कम है, इसलिए मैं हिंदी में सजेस्ट नहीं करती, मतलब मैं नहीं पढ़ती हिंदी में तो मैं पढ़ा भी नहीं सकती, बट मैं कोशिश करूंगी कि मैं हिंदी में भी थोड़ी सी चीज़ों को सीख लूँ, थोड़ा सा और भी अच्छे से समझ लूँ, क्योंकि ANATOMY PHYSIOLOGY के जो भी वर्ड्स हैं हिंदी वाले वो थोड़े से टफ हैं और गलत बताने से अच्छा है कि मैं ना बताऊं, सो उन लोगों के लिए थोड़ा सा सॉरी है, बट हिंदी में समझा रहे हैं तो शायद आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आ जाएं और कोशिश यही कर रहे हैं कि सबके लिए हेल्पफुल हो। फिर अगला क्वेश्चन है the process in which muscles are tied with bones is known as. अब इस क्वेश्चन का आंसर तो ये था, बट ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिससे हमारा कोई ताल्लुकात नहीं है, you can leave it. Hollow space between bones are known as, तो बोन्स के बीच में जो हॉलो स्पेस होता है उसे हेवर्जन बोलते हैं। एक्चुअली मैं स्पेलिंग भी इसने गलत लिखी है, हेवर्जियन कहते हैं और इतना आपको नहीं पढ़ना है। फिर है the function of dental caries, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट है और नॉर्मल क्वेश्चन है। तो जो डेंटल कैरीज है उनका फंक्शन ये है कि आपके जो मुंह में शुगर है उसको मेटाबोलाइज कर देता है ताकि वो शुगर जो आपके इनेमल जो पार्ट है उसको कोरोड करे, तो ये उसका काम होता है। इसमें लिखा हार्डनेस ऑफ टीथ नहीं होगा, creates cavities in teeth could be, but लेकिन वो उसका फंक्शन नहीं है, तो इसलिए इसका जो आंसर है वो नन ऑफ द अबव हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है पेरोस्टियम इज फाउंड इन, तो पेरोस्टियम जो है वो अगर आपने देखते हैं ये बोन बना के ये थोड़ी सी ठीक से बन गई है, तो उसकी जो यहाँ पे एक लेयर होती है इसको बोलते हैं पेरोस्टियम, और ये कहाँ पर होती है? एक्चुअली जो है बोन के ऊपर की लेयर होती है, तो ये कार्टिलेज में नहीं होती है, अबव द मसल्स कह सकते हैं क्योंकि किसी में नहीं होती है, बट मसल के ऊपर। और ये वाला जो पार्ट होता है हेड, यहाँ पे नहीं पाई जाती है पेरोस्टियम क्योंकि वहां पर कार्टिलेज होता है। अब ये इसका भी एक क्वेश्चन है जो कि हम पढ़ेंगे, ये आता है आपका एनाटॉमी ऑफ बोन से, तो इतने क्वेश्चंस तो आप पढ़ सकते हैं। In adult deficiency of vitamin D causes, तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से ऑस्टोमेलेशिया होता है जो कि बोन्स वीकेंस हो जाती हैं इसलिए होता है। फिर है number of teeth in children, तो जो भी टीथ हैं हम दो तरह से क्लासीफाई करते हैं, एक होते हैं आपके प्राइमरी और एक होते हैं सेकेंडरी। जो प्राइमरी टीथ हैं उनको हम डेसिडुअस भी बोलते हैं, इस नाम से भी अगर आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, प्राइमरी टीथ के बारे में बात कर रहे हैं जो कि 20 होते हैं, और जो सेकेंडरी है वो होते हैं 32। और कितने हैं उनको याद रखने का तरीका है 2123 ICPM। तो ये आपके जैसे अगर टोटल 32 दांत होंगे तो हम एक साइड के सिर्फ दांत की बात कर रहे हैं, दो इंसीजर, एक आपका कैनाइन, दो प्रीमोलर और तीन मोलर, इस तरह से होंगे। और ये जो आठ आठ दांत हैं, नीचे भी आठ आठ सोलह और ऊपर भी आठ आठ, तो इस तरह से 32 दांत होते हैं। याद रखने का एक तरीका है। How many types of teeth are there, तो कितने तरह के होते हैं हमने पढ़ा आईसीपीएम, चार तरह के दांत होते हैं, incisor, canine, premolar and molar. इतनी चीजें तो एग्जाम में आ सकती हैं। फिर required amount of calorie for a gymnastic player is, तो इस तरह से जो चीजें हैं हर एक प्लेयर की याद रखना थोड़ा सा मुश्किल है, बट अगर आपने पढ़ रखा है सो फॉर गुड, ये आपके स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन से आता है। In which chamber is pure blood circulated, तो चार चैम्बर होते हैं हार्ट के, ये हो गया आपका right atrium, right ventricle, left atrium और लेफ्ट वेंट्रिकल। तो इस वाले पोर्शन में जो है वो आपका प्योर ब्लड सर्कुलेट होता है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल लेफ्ट ऑरिकल दोनों ही सही आंसर है, इसलिए जो आपका करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा।
With which of the following is the value of heart tied. अब इस क्वेश्चन का ही मतलब समझ में नहीं आ रहा है तो हम आंसर भी समझना छोड़ देते हैं। In which hormone regulate calcium and phosphorus level, तो ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा सही है। आपकी बॉडी में इंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं और इंडोक्राइन ग्लैंड्स कौन-कौन से हार्मोन सीक्रेट करते हैं और वो हार्मोन क्या काम करते हैं, इतना तो आपने पढ़ना है और ये आपको पता होना चाहिए। कोशिश करेंगे ऐसे क्वेश्चंस पढ़ते रहे। और यहाँ पे पूछा यह गया है कि कैल्शियम और फास्फोरस लेवल को कौन सा हार्मोन रेगुलेट करता है। उस हार्मोन का जो नाम है, आप इसको सिर्फ नाम से याद रख लो क्योंकि ऑप्शन तो कुछ भी आ जाते हैं। इनका नाम है कैल्सीटोनिन और पैरा, पैराथ हार्मोन है। और ये सीक्रेट किससे होते हैं? आपके ग्लैंड होते हैं, थायराइड ग्लैंड होता है और पैराथायराइड होता है। तो ये पैराथायराइड ग्लैंड जो है इस हार्मोन को सीक्रेट करता है। पैराथायराइड पाया कहाँ जाता है? आपके गले में इस तरह से एच शेप का होता है थायराइड ग्लैंड। तो यहाँ पर ये जो इस तरह से हम जो छोटे छोटे से डॉट्स बना रहे हैं, ये इस तरह से पाए जाते हैं जो पैराथायराइड ग्लैंड है। तो क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि कौन सा ग्लैंड कहाँ सिचुएटेड है, कौन सा ग्लैंड कौन सा हार्मोन सीक्रेट करता है, उस हार्मोन का फंक्शन क्या है। इतनी चीजें तो आपके एग्जाम के इंपॉर्टेंट है और इतनी आपको पढ़नी है। फिर है name the part of nervous system which is generally involve in reflex action. तो रिफ्लेक्स एक्शन में कौन सा पार्ट है नर्वस सिस्टम का जो इन्वॉल्व होता है? ब्रेन कभी भी रिफ्लेक्स एक्शन में इन्वॉल्व नहीं होगा, वो हमेशा उसका आंसर जो है स्पाइनल कॉर्ड ही होगा। फिर है the structural and functional unit of nervous system. तो जो ये तो है न्यूरॉन, न्यूरॉन जिन्हें नर्व सेल कहते हैं, वही उनकी फंक्शनल यूनिट है। तो जैसे यहाँ पर आपसे पूछा गया कि नर्वस सिस्टम की फंक्शनल यूनिट कौन है, एक्सक्रीटरी सिस्टम की फंक्शनल यूनिट कौन है, तो ये भी जो चीजें हैं वो पूछती जाती हैं। तो ये एक वन वर्ड चीजें हैं, एकदम दिमाग में क्लियर होना चाहिए, इसमें कोई डाउट वाली चीज नहीं है। न्यूरॉन, नर्व, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, वो न्यूरॉन ही लगाना है। नर्व सेल एंड न्यूरॉन दोनों थोड़ा सा डिफरेंट है। और इस तरह से अगर आपको ऑप्शन मिल रहा है तो आपने जो एग्जैक्ट पढ़ा है बस वही लगाना है, ज्यादा उसमें सोचना नहीं है। फिर है male sex hormone is termed as, तो मेल सेक्स हार्मोन जो है उसको टेस्टोस्टेरोन के नाम से जाना जाता है। और अगर यहाँ पे फीमेल पूछा जाता है तो आप एस्ट्रोजन जो है वो आंसर लगा सकते हैं। फिर हाँ, एस्ट्रोजन जो है फीमेल का, प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन ये फीमेल सेक्स हार्मोन्स में आते हैं और मेल में आएगा आपका टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। फिर है diabetes is caused due to deficiency of, तो डायबिटीज किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होती है, वो होता है आपका इंसुलिन। इंसुलिन से क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं कि वैसे इतना डीप नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी अगर पूछ लिया जाता है कि इंसुलिन किस तरह से काम करता है या फिर इंसुलिन में कौन सी सेल्स होती हैं जो पैंक्रियाटिक आइलेट के बारे में भी, ये बहुत रेयर है अगर पूछा गया, क्योंकि खैर उसको छोड़ दीजिए फिलहाल, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। How many cranial nerves are present in man, तो क्रेनियल नर्व कितनी होती है, बारह क्रेनियल नर्व होंगी और स्पाइनल नर्व जो है वो थर्टी वन पेयर्स होती हैं, ये पेयर हैं।
अब क्रेनियल नर्व और स्पाइनल नर्व में डिफरेंस क्या होता है? क्रेनियल नर्व ब्रेन से आती हैं और स्पाइनल नर्व जो है स्पाइन से जाती है। इतना आपको डिफरेंस याद रखना है। Cranial 12, spinal 31 pair, simple. फिर है medulla oblongata of hind brain control. तो जो भी आपका रेट ऑफ रेस्पिरेशन है, हार्ट रेट है, ये आपका मेडुला एब्लोंगोटा जो है हिंड ब्रेन में पाया जाता है, वो कंट्रोल करता है। इक्विलिब्रियम को सेरेबेलम कंट्रोल करता है। एंड थिंकिंग एंड विजन, ये आपके सेरेब्रम, सेरेब्रम जो है वो सबसे बड़ा पार्ट होता है आपके ब्रेन का, जो ब्रेन का क्लासिफिकेशन करते हैं उसमें। तो आपके नर्वस सिस्टम से आपको ब्रेन का इतनी चीजें पढ़नी है कि ब्रेन के तीन पार्ट कौन-कौन से हैं, सेरेब्रम क्या है, सेरेबेलम क्या है और आपका हिंड ब्रेन क्या है, यानी मेडुला एब्लोंगोटा, इन दोनों तीनों के फंक्शन क्या है। जितनी भी आपकी सोच समझ के करने वाली चीजें होती हैं वो हमेशा आपके सेरेब्रम से आती हैं। सेरेब्रम जो है, इक्विलिब्रियम जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। तो इक्विलिब्रियम जो है वो आपका सेरेब्रम का फंक्शन है। और हार्ट बीट या फिर रेस्पिरेटरी रेट के बारे में अगर पूछा जाए तो आपका मेडुला एब्लोंगोटा का फंक्शन है। तो ये थोड़ी सी चीजें हैं, इनको एकदम दिमाग में रखना है। फिर है क्वेश्चन, और nerve impulse leaves a neuron via. जो भी एक नर्व सेल होती है बना देते हैं इस तरह से, आपकी नर्व सेल होती है, एक्सॉन्स होते हैं। अब डायग्राम पे बहुत ज्यादा मत जाना, इनका जो है डायरेक्शन वो वन वे होता है। तो ये लेता है डेंड्राइट्स की तरफ, या मतलब जो डेंड्राइट्स होती हैं यहाँ से लेता है और एक्सन की तरफ जाता है। तो क्वेश्चन पूछा है नर्व इम्पल्स, इम्पल्स अलग-अलग नहीं है, एक्चुअली ये इम्पल्स है। तो ऐसी गलतियां मिलेंगी, उनको इग्नोर करना है। और nerve impulse leaves a neuron via, इसका आंसर हो जाएगा एक्सॉन। एक्सॉन के वाया निकलता है, डेंड्राइट्स नहीं, सेल बॉडी नहीं, न्यूक्लियस नहीं, क्योंकि ये तीनों चीज जो है वो आपके इस वाले पोर्शन में आ जाएंगी, तो ये आपके आंसर नहीं हो सकते हैं। फिर है name the gland having both exocrine and endocrine region. तो यहाँ जो आपका पैंक्रियाज है इसमें एंडोक्राइन एक्सोक्राइन दोनों हैं। एंडोक्राइन क्यों है? जो अभी हमने पढ़ा इंसुलिन हार्मोन जो कि ब्लड में सीक्रेट करता है, जो भी हार्मोन अगर ब्लड में सीक्रेट करेगा तो उसको एंडोक्राइन बोलते हैं, अंतःस्रावी। और जो भी जो है वो ब्लड के बाहर, क्योंकि जो डाइजेस्टिव एंजाइम सीक्रेट करता है पैंक्रियाज, वो आते हैं आपके एक्सोक्राइन में, इसलिए जो पैंक्रियाज है वो एंडोक्राइन भी है और एक्सोक्राइन भी है। इस तरह के भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आए हैं। फिर पूछा है average weight of heart in male. तो फीमेल और मेल में थोड़ा सा डिफरेंस है, मेल में कितना होता है और फीमेल में कितना होता है आपके हृदय का वजन। तो जो मेल है उसमें होता है 280 से 340 ग्राम और जो फीमेल है उसमें होता है 230 से 280 ग्राम। तो यहाँ पे मेल का पूछा है, तो आप बताओ 280 से 340 के बीच में जो सबसे आपको लग रहा है कि उसके बीच में आ रहा है वो आपका 300 ग्राम है, तो हमने 300 ग्राम टिक कर देना है। दूसरा 230 और 280 के बीच में कौन सा आ रहा है, क्वेश्चन पूछा है फीमेल का, तो हम यहाँ पे लगा देते हैं 250 ग्राम।
ढाई सौ ग्राम इतना ही होता है। फिर है how many chambers of heart are, बहुत टफ क्वेश्चन है ना, खुद लगा लेना। फिर है 161 walls of heart are composed of special muscle cell. तो भाई ये क्वेश्चन बहुत आया एग्जाम में कि आपकी जो हार्ट मसल है वो कार्डियक मसल होती है, और कार्डियक मसल में किस पर्टिकुलर मसल को हम कार्डियक मसल कहते हैं। तो आपके हार्ट में कौन-कौन सी मसल्स होती हैं, epimysium, perimysium, sorry epicardium, myocardium, pericardium में जो है, तो उसमें सिर्फ मायोकार्डियम ही है वो मसल जो कार्डियक मसल होती है, बाकी कार्डियक मसल नहीं होती है। तो अगर ये ऑप्शन में मिल जाए, अगर आपको मायोकार्डियम मिलता है तो आपको मायोकार्डियम टिक करना है, क्योंकि मायोकार्डियम ही वो पर्टिकुलर मसल सेल है या फिर हार्ट सेल है जो कार्डियक मसल के नाम से जानी जाती है। उसके बाद है who is the father of anatomy, Herophilus है, ये तो ऐसे ही आपको याद रहना चाहिए। फाउंडर ऑफ कॉम्परेटिव ANATOMY अरस्तु है। First man to give the name of different parts of the body, तो इसका आंसर जो है रूफस है। फिर फिजियोलॉजिकल ओरिएंटेशन टू ANATOMY, ये सब चीजें आपसे इतनी नहीं पूछी जाएंगी, इसको आप छोड़ सकते हो, ये भी छोड़ देते हैं। आ, फिर आ जाते हैं हाउ मेनी बोन्स, सबको पता है, खुद लगा लो। फिर the inner compact and spongy substance called bone marrow, bone marrow का कलर पूछा गया है, येलो एंड रेड होता है बोन मैरो का कलर, बिना कुछ करे यही लगाना है। Bones are covered with the articular surface made up of, तो जो बोन्स हैं इस तरह से फिर से बना देते हैं टेढ़ी मेढ़ी बोन। तो ये जो बोन्स हैं यहाँ पर पूछा गया है इनका ये वाला जो सरफेस है इसके बारे में, तो इसमें पाया जाता है कार्टिलेज। तो क्योंकि आपको इतना पता होना चाहिए कि भाई जहाँ पे दो बोन्स ज्वाइंट होते हैं वहाँ कार्टिलेज होता है, तो हाइलाइन कार्टिलेजिनस टिश्यू जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। बाकी अगर सबको बहुत डीप में समझना है तो स्केलेटल सिस्टम वाला जो वीडियो है डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, वो आपने देखना, आपको पूरी बोन की ANATOMY बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी, बट उसकी ज़रूरत नहीं है, तो छोड़ सकते हैं। फिर क्वेश्चन है एवरेज डायमीटर ऑफ आरबीसी, तो आरबीसी का एवरेज डायमीटर होता है 7.5 से लेके 8.7 माइक्रोमीटर, दिस इज माइक्रो, तो यहाँ तो एमएम में लिखा है तो एमएम और ये सब कन्वर्ट नहीं करना है, 7.5 से 8.7 है तो भाई ये वाला टिक लगा देना है बस, और कुछ नहीं करना है। Which of the following behave as lever while muscular contraction, तो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के दौरान कौन सी चीज एज अ लीवर, तो लीवर जो है वो बोन, आपकी जितनी भी लॉन्ग बोन्स हैं दे एक्ट एज लीवर, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है, बहुत बार आया है, इसमें कंफ्यूजन की कोई गुंजाइश नहीं है। फिर है which of the following is the firm framework of the body, option इन्होंने टिक किया था डाइजेस्टिव सिस्टम, बट मतलब मुझे समझ नहीं आया। फिर है whenever in adverse condition deficiency of calcium occur in the diet then it is supplemented by, आपकी बॉडी में या फिर आपकी डाइट में जब भी कैल्शियम की डेफिशिएंसी होगी तो वो बोन से ही लेगा, क्योंकि वहीं पर है, जहां है वहीं से तो लेगा, जिसके पास है नहीं उससे लेगा कैसे। Delicate organs like heart and lungs are protected by, तो भाई आपके हार्ट और लंग्स कौन सी पर्टिकुलर चीज प्रोटेक्ट कर रही है, तो रिब केज है, आपने थोरेसिक कैविटी लगानी है, क्योंकि अच्छा पेल्विक गर्डल जो है वो किसको प्रोटेक्ट कर रहा है, तो पेल्विक गर्डल पे हम लिख सकते हैं, वैसे प्रोटेक्ट तो नहीं करे लेकिन फिर भी यहाँ पे किडनी हो जाएगा आपका। पेक्टोरल गर्डल आपके शोल्डर किसी पर्टिकुलर सॉफ्ट ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं। स्पाइनल कॉर्ड, अच्छा स्पाइनल कॉर्ड जो है वो हड्डी है क्या? स्पाइनल कॉर्ड कोई हड्डी नहीं है, स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करता है आपका वर्टेब्रल कॉलम। तो इतनी सी चीजें हैं, थोड़े से कॉन्सेप्ट है, क्लियर होने चाहिए। Which part of the body does ricket affect? तो भैया रिकेट की स्पेलिंग गलत है, सही स्पेलिंग कमेंट सेक्शन में डाल देना, पता सबको है नहीं है कोई बात नहीं, जिसको पता है वो डाल देना, जिसको नहीं पता उसे पता चल जाएगा। तो जब आपको रिकेट्स होता है जिसमें बो लेग हो जाते हैं, वो किस पर्टिकुलर पार्ट को अफेक्ट करता है? तो बोन्स को करता है। Wrist in upper limb has, तो क्या लोअर लिम्ब में भी रिस्ट होती है? पता नहीं क्यों लिखा है। अपर लिम्ब में जो रिस्ट है जिसे हम कार्पल के नाम से जानते हैं, उसमें कितनी हड्डियां होती हैं? आठ हड्डियां होती हैं। पटेला, पटेला सबको पता है आपके घुटनों में होता है। टर्म ओसीएस रिफर्स एज, तो बोन जो है उसको बोनी को ओसीएस वर्ड से जो है हम डिनोट करते हैं। अच्छा बोन की स्टडी को क्या बोलते हैं? अब मैं कुछ गलत सलत बता दूंगी फिर सब बोलोगे गलत बता दिया, इसलिए खुद बता दो। ऑस्टियोलॉजी होता है ऐसा शायद, है ना, देख लेना। <laughs> ऑस्टियोलॉजी होता है कि नहीं होता है? अच्छा दो चीजें कमेंट सेक्शन में डालो, स्टडी ऑफ बोन क्या होता है और स्टडी ऑफ जॉइंट्स क्या होते हैं, ये दोनों जो है वो क्या होते हैं। फिर है इंटरनल पेरिस्टियम लेयर, पेरिस्टियम की स्पेलिंग अगेन गलत है, इज मेड अप ऑफ, तो जो आपकी इंटरनल पेरिस्टियम लेयर है वो किससे बनी होती है? एक तो वो कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है, पक्की बात है। अब फ्लूइड होगा या लूज होगा, तो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू में आपके आते हैं सब, जो ब्लड है, लिम्फ है, तो फ्लूइड तो हो नहीं सकता, इसलिए जो इसका आंसर है वो लूज कनेक्टिव टिश्यू होगा। फिर है eye consist of the following part, तो आई में कौन कौन सी चीजें होती हैं? सॉकेट होता है, सॉकेट आई में जो सॉकेट है वो कौन सी जगह होती है? जो स्कल में स्पेस होता है जिसमें आंख होती है उसको सॉकेट कहते हैं, सॉकेट उसी को कहते हैं। आईलिड आईलैशेस होती है, आई बॉल होती है, तो ऑल ऑफ द अबव आपका आंसर हो जाएगा। फिर है there are three layers of the eye ball, इतना डीप क्वेश्चन आपसे पूछा नहीं जाएगा लेकिन फिर भी बता देते हैं। तीन लेयर होती है आई बॉल की, सबसे पहली जो बाहर की होती है उसको स्क्लेरोटिक बोलते हैं, बीच वाले को कोराइड बोलते हैं और अंदर वाले को रेटिना बोलते हैं। तो ये तीन लेयर होती है, प्यूपिल कोई भी लेयर नहीं होती, इसलिए इसका सही आंसर ये हो जाएगा। Most delicate portion of the retina, तो मैक्यूला जो है वो आपके रेटिना का मोस्ट डेलिकेट पोर्शन होता है। उम्मीद है कि ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे। फिर अगला क्वेश्चन है the lungs are covered by two thin membrane, तो उसका आंसर होगा प्लूरा। जब भी आपके लंग्स की मेम्ब्रेन के बारे में बात हो तो होता है प्लूरा, और वो इसलिए होता है क्योंकि जो आपके लंग्स हैं उनमें होता है, मतलब वो फैलते हैं सिकुड़ते हैं, तो उसमें फ्रिक्शन ना हो इसलिए प्लूरा होता है। Breathing out of CO two is called, अब आप वैसे सिर्फ और सिर्फ CO2 को ब्रीद आउट नहीं करते हो, आप एयर को ही इनहेल करते हो, एयर को ही ब्रीद आउट करते हो, ये पक्की बात है, बट फिर भी यहाँ पे लिखा है तो मान लेते हैं, उसे हम एक्सहेलेशन कहते हैं। अगर हम फिर यहाँ पे लिखा होना चाहिए कि अगर हम इनहेल करेंगे ऑक्सीजन, जो कि हम नहीं करते, हम एयर को इनहेल करते हैं, तो उसको इनहेलेशन बोलेंगे।
फिर अगला क्वेश्चन है which of the following statement is not correct. अब पढ़ लेते हैं इसमें क्या क्या चीजें लिखी हैं। पहला है tracheid and vessel are non living connective tissue. ये जो दोनों हैं ये आपके जाइलम से आते हैं, प्लांट टिश्यू है और ये नॉन लिविंग नहीं है, लिविंग है, बट फिर भी छोड़ देते हैं, माफ कर देते हैं क्योंकि इन्होंने इसको सही कर दिया है। दूसरा है deoxygenated blood is poured into right atrium of the heart, एकदम सही बात है, तो ये हमारा गलत नहीं है। The excretory unit of flatworms are flame cell, ये भी सही चीज है। फिर लिखा है human kidney has about 1 million nephridia. तो एक्चुअली ह्यूमन किडनी में नेफ्रीडिया नहीं होते हैं, नेफ्रॉन्स होते हैं, क्योंकि अब इन दोनों में भी डिफरेंस है कि नेफ्रीडिया क्या है और नेफ्रॉन क्या है। नेफ्रॉन जो है वो आपके इनवर्टेब्रेट, मतलब जिनमें वर्टेब्रास नहीं पाई जाती उनमें नेफ्रीडिया होता है, और जिसमें वर्टेब्रेट पाई जाते हैं लाइक ह्यूमन, तो उनमें नेफ्रॉन होता है। इसलिए which of the following statement is not correct में आपका जो आंसर है वो होगा डी, क्योंकि इन्होंने यहाँ नेफ्रीडिया लिखा है, नेफ्रीडिया ह्यूमंस में नहीं होता है। फिर क्वेश्चन है excretory unit in human is, तो ह्यूमन में एक्सक्रीटरी यूनिट की बात की है, एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है उसमें किडनी होता है मेन ऑर्गन जिसमें एक्सक्रीशन होता है, लेकिन अगर बात करेगा कि इसमें यूनिट कौन सी है तो आपका आंसर हो जाएगा नेफ्रॉन, नेफ्रीडिया नहीं होगा बिकॉज वी आर वर्टेब्रेट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the liquid part of blood is called. तो लिक्विड पार्ट ऑफ ब्लड को क्या कहा जाता है, उससे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि जो ब्लड है उसमें कौन कौन सी चीजें होती हैं। तो ब्लड में हम दो चीजें हैं, एक तो आपका होता है प्लाज्मा और दूसरा होता है आपका ब्लड सेल्स। प्लाज्मा में 90 टू 95% होता है वाटर, इसलिए इसे लिक्विड पार्ट कहा जाता है। इसका आंसर जो है वो हो जाएगा प्लाज्मा। फिर अगला क्वेश्चन है the blood cells responsible for clotting of blood. तो ब्लड क्लॉटिंग की जो रिस्पॉन्सिबल है फिर जिस सेल की वजह से होती है वो होती है प्लेटलेट्स, और जिनको थ्रोम्बोसाइट्स के नाम से भी जाना जाता है। Okay, okay okay. The hydrochloric acid create an acidic medium in stomach facilitate the action of the enzyme. ये क्वेश्चन बहुत बार हमने पढ़ा है कि आपका जो HCl है वो एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है। तो जो एसिडिक मीडियम होता है आपके स्टमक में वो किसको मदद करता है, तो पेप्सिन को मदद करता है ताकि वो अपना एक्शन कर सके, और पेप्सिन जो है वो करता है ब्रेकडाउन ऑफ प्रोटीन। जितने भी हमारे बॉडी में ब्रेकडाउन होते हैं वो दो तरह से होते हैं। पहले उनका इनिशियल ब्रेकडाउन होता है, जैसे आपने जो स्टार्च है यानी जो आप कार्बोहाइड्रेट ले रहे हैं उनका इनिशियल ब्रेकडाउन माउथ में हो जाता है सलिवरी ग्लैंड की वजह से। उसके बाद जो पेप्सिन है वो इनिशियल ब्रेकडाउन करता है, कंप्लीट जो है वो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है। तो इस चीज को आपको दिमाग में रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है इस चीज के लिए। फिर लिखा है the sieve shape upper end of the nephron is called, तो इस तरह का एक होता है नेफ्रॉन और इसे हम कहते हैं बोमेन्स कैप्सूल, ठीक है। फिर है urine produced in the kidney passes through. तो इसमें कंफ्यूजन बहुत लोगों को होता है। तो होता है क्या है, अगर हम छोटा सा डायग्राम बना ले, ये होती है आपकी किडनी और इस तरह से यहाँ पर होता है ब्लैडर, होती दो है, एक है मान लो, मतलब हर चीज में परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये हो गया आपका किडनी, ये हुआ आपका यूरेटर, तो जो पास होता है तो यूरेटर से होता है। फिर ये हुआ आपका ब्लैडर, और जहां से बॉडी से एक्सक्रीट होता है वो होता है आपका यूरेथ्रा। तो यूरेटर और यूरेथ्रा में कंफ्यूज नहीं होना है। यूरेटर जो है वो जहां से पास हो रहा है ट्यूब्यूल को यूरेटर कहते हैं। फिर blood is use to transport, तो ब्लड किसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए यूज होता है भाई? सभी को ट्रांसपोर्ट करता है, ऑक्सीजन को, CO2 को, न्यूट्रिएंट को। When the terminal phosphate linkage is ATP broken, छोड़ दो भाई, इतना क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। फिर है process of formation of new cell is called, तो ये चीज हमने कल भी पढ़ी थी, न्यू सेल का जो फॉर्मेशन है मैं उसको एनाबॉलिज्म कहते हैं। कैटाबॉलिज्म ब्रेकडाउन होता है, मेटाबॉलिज्म जब जुड़ते हैं, सॉरी मेटाबॉलिज्म एक तरह का केमिकल एक्टिविटी है, कैटाबॉलिज्म ब्रेकडाउन होता है, एनाबॉलिज्म जब जुड़ते हैं, कल हमने ये चीज पढ़ी थी। एंड एनाबॉलिज्म जो है वो तब होता है जब न्यू सेल का फॉर्मेशन होता है। फिर है the process of liberating energy and breaking down, अब यहाँ पे आ गया ब्रेकिंग डाउन, और कल भी हमने पढ़ा था ब्रेकिंग डाउन है तो कैटाबॉलिज्म हो जाएगा। What is the vital capacity of lung, तो वाइटल कैपेसिटी के बारे में बात कर रहे हैं लंग्स की। लंग्स की कैपेसिटी पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि एक आता है कि टाइडल कैपेसिटी क्या है। अब टाइडल कैपेसिटी जो है उसकी रेंज होती है 500 ml, लीटर ना लगा देना, 500 लीटर बहुत होता है। सो 500 ml क्या है, ये आपकी टाइडल कैपेसिटी है जो आप नॉर्मली सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, उसको बोलते हैं आपकी टाइडल कैपेसिटी, जो कि लंग कैपेसिटी में आता है। नॉर्मल जो लंग कैपेसिटी है वो होती है साढ़े पांच से छह लीटर, छह लीटर। उसको अगर आप ml में लिखेंगे तो 6000 ml हो जाएगा। तो कई बार इसमें भी होता है लीटर और ml में, तो वो चीज याद रखनी है आपको। अब पूछा है कि वाइटल कैपेसिटी, तो पहले हम जान लें कि वाइटल कैपेसिटी होती क्या है। वाइटल कैपेसिटी का मतलब है कि मैक्सिमम इनहेलेशन के बाद मैक्सिमम एक्सहेलेशन की कैपेसिटी, या फिर मैक्सिमम एक्सहेलेशन के बाद मैक्सिमम इनहेलेशन की कैपेसिटी जो है उसको हम बोलते हैं आपकी वाइटल कैपेसिटी। और वाइटल कैपेसिटी जो है टोटल लंग कैपेसिटी में अगर आप रेजिडुअल वॉल्यूम माइनस कर देते हैं तो आपकी वाइटल कैपेसिटी आ जाती है, जिसका आंसर जो है वो साढ़े तीन से साढ़े चार लीटर होगा। एंड वाइटल कैपेसिटी के लिए जो हम आर वी वर्ड बोला, रेजिडुअल वॉल्यूम, वो क्या होता है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि रेजिडुअल वॉल्यूम क्या होता है। तो रेजिडुअल वॉल्यूम का मतलब है कि जितनी एयर या फिर वॉल्यूम ऑफ एयर जो अपने लंग से कभी नहीं निकाल सकते, हमेशा रहती है, जो कि होती है 1200 ml, उसे बोलते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम। सो अब हो गए 100 क्वेश्चन, ये 100 क्वेश्चन पढ़ो, तब तक हम अगले 100 क्वेश्चन भी तैयार करते हैं और उनका वीडियो बना के डालते हैं। और भाई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो, कम से कम सब्सक्राइब तो कर लो, इतनी मेहनत करा रहे हो। चलो आज के लिए इतना ही, और आज के लिए नहीं, अभी और वीडियोस आएंगे। कोशिश करेंगे कि अभी आज या कल सुबह तक एक दो और भी ANATOMY PHYSIOLOGY के हम वीडियोस डाल दें, ताकि आपके 500 क्वेश्चन तो कम से कम हो जाए और आप ये वाला पोर्शन आपका अच्छा खासा कवर हो जाए। सो, तब तक के लिए stay tuned and keep watching.